नमस्कार दोस्तों, महेंद्र सिंह धोनी के 27 सितंबर से खेले जाने वाला तीसरा और आखिरी वनडे मुकाबला के लिए पूरी भारत की टीम बदल दी और भारत की टीम में कई बड़े बड़े और चौंकाने वाला बदलाव करते हुए ऐसे ऐसे खतरनाक भूखे शेरों की भारतीय टीम में वापसी करा दी है, जो कि ऑस्ट्रेलिया टीम को तीसरा वनडे में भी धूल चटाकर भारतीय टीम तीन वनडे मैचों की सीरीज में क्लीन स्वीप कर वर्ल्ड कप जीतने का प्रबल दावेदारी बन जाएगा। तो दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 को ध्यान में रखते हुए माही भाई ने टीम इंडिया में ऐसे ऐसे धुरंधरों को शामिल किया है जो कि न केवल ऑस्ट्रेलिया को हरा सकता है बल्कि विश्व कप 2023 की ट्रॉफी भी अपने हाथ लगते नजर आ रहे हैं। और ऐसे तो आप सभी जानते ही होंगे कि महेंद्र सिंह धोनी ने अपने कप्तानी में तीन तीन ट्रॉफी जिताकर दुनिया का पहले कप्तान बन गए हैं। ऐसे में माही भाई के पास काफी ज्यादा टीम सिलेक्शन को लेकर अनुभव है, इसलिए माही भाई ने न केवल ऑस्ट्रेलिया को रौंदने के लिए बल्कि विश्व क्रिकेट के सभी टीमों को रौंदने के लिए ऐसे भारतीय टीम तैयार किया है जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरे वनडे मैच में वर्ल्ड कप 2023 के ट्रायल के रूप में देख सकते हैं। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरा वनडे मैच को लेकर वही भारतीय टीम तीसरा वनडे मैच में खेलने उतरेगी जो लगभग विश्व कप खेलने का प्रबल दावेदारी माना जा रहा है। तो दोस्तों, माही भाई की टीम सिलेक्शन को आप वर्ल्ड कप 2023 की टीम मान सकते हैं। ऐसे में माही भाई ने कई चीजों को ध्यान में रखते हुए राहुल द्रविड़ से बात करते हुए टीम में ऐसे ऐसे खूंखार अनुभवी गेंदबाज और साथ में जो खिलाड़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं उन्हीं गेंदबाज को भारतीय टीम में शामिल किया है। और ऐसे ही बल्लेबाजों का भी ध्यान रखा गया है, क्योंकि दोस्तों कई भी ऐसे खिलाड़ी है जिसके पास अनुभव तो कुट कुट कर भरा है लेकिन लंबे समय से अनफॉर्म में चल रहा है। ऐसे ऐसे खिलाड़ी को बिल्कुल भी टीम में नहीं शामिल किया गया है। तो दोस्तों, आप सभी को तो पता ही होगा कि भारतीय टीम में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले दो मुकाबले से दिग्गज खिलाड़ी को आराम दे दिया गया था और सभी युवा खिलाड़ी को भी मौका मिला था। लेकिन दोस्तों, तीसरा वनडे मैच में माही भाई ने रोहित शर्मा से बात करते हुए यह निर्णय लिया है कि हम उन्हीं खिलाड़ी को तीसरा वनडे मैच में शामिल करेंगे जो वर्ल्ड कप 2023 में खेलेंगे। तो दोस्तों, इस माही भाई की वर्ल्ड कप और तीसरा वनडे मैच में किन किन धाकड़ खिलाड़ी को playing 11 में जगह मिला है बताएंगे दोस्तों इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, माही भाई की इस इंटेलिजेंट के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा वनडे मुकाबला राजकोट में 27 सितंबर को खेला जाएगा। वहीं 8 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतीय टीम वर्ल्ड कप 2023 का पहला मुकाबला खेलेगी। और इन्हीं सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरा वनडे मैच के लिए महेंद्र सिंह धोनी ने बड़े बदलाव कर दिए हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ किन किन भारतीय शेरों की वापसी हुई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भारतीय टीम के ओपनर जोड़ी की। तो तीसरा वनडे मुकाबले में भारत की तरफ से पारी की शुरुआत रोहित शर्मा और shubhamangill करते नजर आएंगे, क्योंकि दोस्तों shubhamangill 2023 में सबसे ज्यादा रन बनाने वाला दुनिया का एकलौता इंसान बनकर उभरे हैं और, और काफी कमाल का लय से गुजर रहे हैं। पहले एशिया कप में शतक, फिर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक, ऐसे में shubhamangill का तो जगह फिक्स है। वहीं रोहित शर्मा की बात करें तो रोहित शर्मा एशिया कप में नेपाल के खिलाफ शानदार पारी खेलकर अपने फॉर्म में आने का इरादा साफ कर दिया है और भारतीय टीम के कप्तान होने के साथ साथ काफी अनुभवी और ताबड़तोड़ बैटिंग के लिए भी जाने जाते हैं। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरा वनडे मैच के लिए और वर्ल्ड कप 2023 के लिए गिल और रोहित शर्मा ही पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। और उसके बाद में तीसरे नंबर पर किंग कोहली खेलते नजर आएंगे, क्योंकि दोस्तों विराट कोहली भी अपने लय में वापस आ चुके हैं। एशिया कप में विराट कोहली का बल्ला जमकर बोला था और हम सबको ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे मैच या वर्ल्ड कप दोनों ही में फिर से बड़े मुकाबले में विराट कोहली का बल्ला से जमकर रन बरसने का उम्मीद है। ऐसे में विराट कोहली का स्थान तीसरे नंबर पर फिक्स है, चाहे वर्ल्ड कप हो या ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे मैच। उसके बाद चौथे नंबर पर रोहित शर्मा और माही भाई ने klrahul को बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में टीम इंडिया की playing 11 पर जगह देना चाहेगी, क्योंकि दोस्तों klrahul शुरुआती के दो मुकाबले में कप्तानी पारी खेली थी और एशिया कप में इंजरी से लौटते ही पाकिस्तान बॉलर पर भूखे शेर की तरह टूट पड़े थे और शतक लगाकर टीम में वापसी करने का संकेत भी दे दिए थे। ऐसे में चौथे नंबर पर हमें klrahul खेलते नजर आएंगे। और पांचवें नंबर पर ईशान किशन की जगह लगभग फिक्स हो चुका है, क्योंकि दोस्तों भारतीय टीम के टॉप ऑर्डर में कोई लेफ्टी बल्लेबाज नहीं है और ईशान किशन ताबड़तोड़ अंदाज में बैटिंग करने के लिए भी माहिर हैं। उसके बाद में भारतीय टीम में तीन खतरनाक ऑलराउंडर खेलते नजर आने वाले हैं। पहले नंबर पर भारतीय टीम के उप कप्तान हार्दिक पांड्या खेलते नजर आएंगे। हार्दिक पांड्या तेज गेंदबाज में माहिर हैं और बल्ले से भी टीम को काफी बड़ा योगदान देते हैं, इसलिए हार्दिक पांड्या का जगह फिक्स है। उसके बाद में रविंद्र जडेजा खेलते नजर आएंगे। रविंद्र जडेजा भी स्पिन बॉल के साथ साथ लंबे लंबे शॉट मारने के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों आईपीएल 2023 की फाइनल में तो आपने देखा ही होगा कि रविंद्र जडेजा की जलवा। वहीं आठवें नंबर पर अक्षर पटेल खेलते नजर आने वाले हैं और भारतीय टीम में धोनी भाई ने तीन तेज तर्रार गेंदबाज को जगह देना चाहेगी। पहले नंबर पर जसप्रीत बुमराह और उसके बाद में छोटे मियां यानी कि मोहम्मद सिराज एशिया कप 2023 के फाइनल में 5 विकेट लेकर इतिहास रच दिए थे। उसके बाद में भारतीय टीम के बड़े मियां यानी कि मोहम्मद शमी को टीम में खेलते नजर आएंगे। मोहम्मद शमी भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले मुकाबले में 5 विकेट चटकाकर इतिहास रचने में कोई कसर नहीं छोड़ा।